नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है सैमसंग गैलेक्सी डिवाइस। लेकिन सबसे पहले मैं आपको विश करना चाहूंगा हैप्पी न्यू ईयर आपको और आपके सभी परिवार को। तो मेरे पास है सैमसंग के आठ फाइव जी फोन्स। अब इनमें से कौन कौन से फोन में फाइव जी वर्क करता है हम चेक करने वाले हैं, और अगर करता है तो क्या दोनों सिम स्लॉट में वर्क करता है ये भी हम देखेंगे। तो मेरे पास एक जियो का five G enabled SIM card, मतलब कि जिसपे मैंने फाइव जी welcome offer को इनेबल किया हुआ है। तो हम सभी फोन में उस सिम को इंसर्ट करके चेक करेंगे कि क्या इन सभी फोन में फाइव जी वर्क करता है दोनों सिम स्लॉट में। तो मेरे पास है Samsung Galaxy S twenty two Ultra, S twenty one F E five G, S twenty F E five G, A fifty two S five G, M fifty two five G, M fifty three five G, M thirty three five G और F twenty three five G. तो सबसे पहले हम टेस्ट करेंगे एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा में। तो मैंने इस फोन में सिम वन में जियो सिम को इंसर्ट किया हुआ है। तो आप देखोगे यहाँ पे फाइव जी सपोर्ट कर रहा है सिम वन में। आपको पता ही होगा कि ये फोन फाइव जी सपोर्ट करता है और वर्क करता है इस फोन में। तो अब हम जल्दी से इस फोन में दूसरे सिम में भी चेक कर लेंगे। तो मैंने सेकंड स्लॉट में जियो सिम को इंसर्ट किया है इस फोन में और आप देखोगे क्या इस फोन में फाइव जी सपोर्ट करता है। तो अब यहाँ पे एल टी प्लस शो कर रहा है, हालांकि इंडोर है इसीलिए रिसेप्शन यहाँ पे ठीक नहीं है फाइव जी का, लेकिन आपको वेट करना है, आपको शो करेगा फाइव जी, आप देख सकते हो। तो सिम वन सिम टू में दोनों स्लॉट में फाइव जी वर्क करता है इस फोन में। अब बारी है S twenty one F E five G की। तो मैंने इस फोन में सिम वन में जियो को इंसर्ट किया है। तो आप देखोगे यहाँ पे फाइव जी शो कर रहा है। तो सिम वन में फाइव जी वर्क करता है S twenty one F E five G में। अब हम देखेंगे सिम टू का क्या हाल है। तो अब सिम टू में मैंने इस सिम को इंसर्ट किया है, ये है S twenty one F E five G. आप देखोगे फाइव जी यहाँ पे शो कर रहा है सेकंड सिम में भी। तो आप इस तरीके से दोनों सिम में दोनों स्लॉट में फाइव जी का यूज कर सकते हो अपने S twenty one F E five G में। तो ये है S twenty F E five G. तो हम इंसर्ट करेंगे इसमें सिम वन में। तो मैंने सिम वन में इंसर्ट किया है जियो सिम को। देखते हैं फाइव जी शो करता है कि नहीं करता। हालांकि आपको वेट करना है, इंडोर में रिसेप्शन इतना अच्छा नहीं है फाइव जी का। तो आप देखोगे फाइव जी यहाँ पे शो कर रहा है सिम वन में S twenty F E five G में। अब हम चेक करेंगे दूसरे सिम में क्या ये फाइव जी वर्क करता है। तो सेकंड स्लॉट में मैंने जियो सिम को इंसर्ट कर लिया है और आप देखोगे सेकंड स्लॉट में भी फाइव जी वर्क करता है। तो फाइव जी यहाँ पे शो कर रहा है सिम टू के लिए भी। तो आप दोनों स्लॉट में फाइव जी को यूज कर सकते हो अपने S twenty F E five G में। अब बारी है M fifty two five G की। तो हम पहले जियो सिम को इंसर्ट करेंगे सिम वन में।
तो सिम वन में मैंने जियो सिम को इंसर्ट कर लिया है और आप देखोगे फाइव जी यहाँ पे शो कर रहा है। तो फाइव जी रिसेप्शन काफ़ी बढ़िया है इस फोन में, फाइव जी इंस्टेंटली यहाँ पे शो कर रहा है। तो सिम वन में आप अच्छे से फाइव जी का यूज़ कर पाओगे अपने M fifty two five G phone में। अब चेक करते हैं सेकंड स्लॉट के लिए। तो सेकंड सिम स्लॉट में मैंने फाइव जी सिम को इंसर्ट कर लिया है और आप देखोगे फाइव जी अभी भी शो कर रहा है। तो आप M fifty two five G में दोनों सिम स्लॉट में फाइव जी का यूज कर सकते हो। अब बारी है M fifty three five G की। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे सिम वन के लिए। तो मैंने जियो सिम को कर लिया है इंसर्ट सिम वन में। सिम स्लॉट वन में आप देखोगे यहाँ पे एल टी प्लस शो कर रहा है। हालांकि आपको वेट करना है, जैसे कि मैंने कहा हमेशा की तरह इंडोर में रिसेप्शन ठीक नहीं है। ये है M fifty three five G और आप देखोगे ऊपर में फाइव जी शो कर रहा है। तो आप सिम वन स्लॉट में फाइव जी का यूज कर सकते हो। तो सेकंड स्लॉट में मैंने कर दिया है जियो सिम को इंसर्ट। तो यहाँ पे एल टी शो कर रहा है और कुछ समय के बाद अब शायद फाइव जी भी शो करेगा। तो आप देखोगे फाइव जी भी शो कर रहा है सेकंड स्लॉट में। तो आप दोनों स्लॉट में M fifty three five G में फाइव जी को यूज कर सकते हो। अब बारी है A fifty two S five G की। तो मैंने सिम वन स्लॉट में जियो सिम को इंसर्ट कर लिया है और आप देखोगे फाइव जी शो कर रहा है, आप देख सकते हो। तो सिम वन स्लॉट में आप फाइव जी यूज कर सकते हो। अब बारी है सिम स्लॉट टू की। तो सेकंड स्लॉट में मैंने फाइव जी सिम को इंसर्ट कर लिया है। तो यहाँ पे आप देखोगे सिम स्लॉट टू में भी फाइव जी सपोर्ट कर रहा है। तो आप A fifty two S five G में दोनों सिम स्लॉट में फाइव जी का यूज कर सकते हो। अब बारी है M thirty three five G की। तो आप देखोगे सिम वन स्लॉट में मैंने सिम को इंसर्ट कर लिया है और फाइव जी यहाँ पे शो कर रहा है M thirty three five G में। तो इस तरीके से फाइव जी वर्क कर रहा है इस फोन में। अब देखते हैं सिम टू के लिए। तो सेकंड सिम स्लॉट में मैंने फाइव जी सिम को इंसर्ट किया है और इस फोन में दोनों सिम स्लॉट में फाइव जी वर्क कर रहा है। सेकंड स्लॉट में भी फाइव जी शो कर रहा है, आप देख सकते हो। तो M thirty three five G में दोनों सिम स्लॉट में फाइव जी वर्क करता है। और एंड में अब बारी है F twenty three five G की।
तो सिम वन को इंसर्ट कर लिया है और ये है F twenty three five G और फाइव जी यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। हालांकि मैंने फोर्स फाइव जी किया है लेकिन फिर भी फाइव जी शो नहीं कर रहा है, मतलब कि आप इस फोन में अभी भी फाइव जी का यूज़ नहीं कर सकते। तो first January two thousand twenty three जितने भी मैंने फ़ोन टेस्ट किए अभी फिलहाल फाइव जी के लिए, उनमें से ये एक ही फ़ोन है जिसमें फाइव जी अभी भी वर्क नहीं कर रहा है। तो सैमसंग को इस फ़ोन के लिए रिलीज करना पड़ेगा एक फाइव जी सॉफ्टवेयर अपडेट, उसके बाद ही आप इस फोन में फाइव जी का यूज़ कर पाओगे। हालांकि आपके फ़ोन में अगर फाइव जी वर्क नहीं कर रहा है, जैसे कि ये है एम थर्टी थ्री या आपका कोई भी फ़ोन हो सकता है, उसमें अगर फाइव जी वर्क नहीं कर रहा है तो इशू फ़ोन का नहीं है, इशू है जियो सिम का। तो ऐसे में अगर आपको अपने फ़ोन में फाइव जी को इनेबल करना है जियो सिम में, तो आपको क्या करना है, आपका जो जियो सिम है उसे ऐसे फ़ोन में इंसर्ट करना है जिसमें पहले से five G welcome offer enable किया गया है या फाइव जी इनेबल्ड है। उसके बाद उस सिम में भी फाइव जी इनेबल हो जाएगा। फिर आप उस सिम को निकाल कर अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आप अपने फ़ोन में फाइव जी का यूज़ कर पाओगे। ये एक वर्क अराउंड है। इस ट्रिक का यूज़ करके आप किसी भी फ़ोन में जिसमें फाइव जी सपोर्ट करता है उसमें फाइव जी यूज़ कर पाओगे। हालांकि ये एक ही फ़ोन है जिसमें अभी भी फाइव जी सपोर्ट नहीं करता, F twenty three five G. अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।